उदाहरण 11 दिए गए चित्र में M AB का मध्य बिंदु है तथा भुजा CA सर्वांगसम है भुजा CB। तब सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज ACM सर्वांगसम है त्रिभुज BCM।
हम उदाहरण 11 हल करेंगे। उदाहरण 11 का चित्र आपके सामने दिखाई पड़ रहा है। एक त्रिभुज सी ए बी है, जो समद्विबाहु त्रिभुज है, और इसमें भुजा सी ए और सी बी सर्वांग सम है, यानी इनकी माप सी ए और सी बी आपस में बराबर है। एक जानकारी हमें दी हुई है, इसे संकेत के रूप में हम प्रदर्शित कर दें। सी ए बराबर सी बी। और दूसरी चीज़ हमको दी हुई है कि हमने यहाँ से एक सी एम रेखाखंड खींचा है जो ए बी को एम पर मिलता है। तो ये जो बिंदु एम है वो ए बी का मध्य बिंदु है। तो इसे दूसरे अर्थों में आप ऐसा भी कह सकते हैं कि ए एम और एम बी आपस में बराबर है। ये हमने लिख लिया, ये दो चीज़ हमें मिली हुई है और हमें ये प्रूफ करना है कि ये जो दो त्रिभुज बन रहे हैं इस सी एम को ड्रा करने से उन दोनों त्रिभुजों सी ए एम और सी बी एम, इन दोनों त्रिभुजों में सर्वांग समता है, ये हमें सिद्ध करना है। तो देखते हैं सर्वांग समता की किन शर्तों के आधार पर हम ऐसा कर पाते हैं। एक चीज़ तो आपको मिल गई है कि इन दोनों त्रिभुजों में भुजा सी ए और सी बी बराबर है, और एक चीज़ और मिल गई है आपको कि एम ए बी का मध्य बिंदु, इसलिए ए एम बराबर एम बी। अब तीसरी कौन सी चीज़ हो सकती है, आप सोच के बताइए। आप यदि गौर से चित्र को देखें तो आपको दिखाई पड़ेगा कि सी एम दोनों जगह पर मौजूद है। तो तीन भुजाएँ हो गई आपके सामने, और तीन भुजाएँ, पहले त्रिभुज की तीन भुजाएँ दूसरे त्रिभुज की संगत तीन भुजाओं के बराबर हैं। तो आप कह सकते हैं कि त्रिभुज सर्वांग सम है। तो चलिए इन्हें लिखते हैं हम संकेतों की भाषा में, ज्यामिति की भाषा में। हम लिखें त्रिभुज सी ए एम, त्रिभुज सी ए एम और त्रिभुज सी बी एम में, सी बी एम में क्या क्या चीज़ें हैं आपके पास। एक चीज़ आपको मिल रही है, पहले त्रिभुज की भुजा सी ए और दूसरे त्रिभुज की भुजा सी बी आपस में बराबर है। तो इसे लिखें आप सी ए बराबर सी बी। दूसरी चीज़ जो आपके पास है, ए एम बराबर बी एम या एम बी। तो हम इसको यहाँ से शुरू कर रहे हैं, इसलिए ऐसा लिखेंगे ए एम बराबर बी एम। इसे लिखिए ए एम बराबर बी एम, ये हमें दिया हुआ है। और तीसरी भुजा सी एम दोनों त्रिभुजों में उपस्थित है, तो हम लिखें सी एम बराबर सी एम उभयनिष्ठ भुजा।
और यहाँ आप लिख सकते हैं समद्विबाहु त्रिभुज की समान भुजाएँ, समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर या समान भुजाएँ, ये आप लिख दें। और ए एम बराबर बी एम हमें दिया हुआ है रचना से। तो आप देख रहे हैं कि इस त्रिभुज की तीनों भुजाएँ दूसरे वाले त्रिभुज की तीनों भुजाओं के संगत भुजाओं के बराबर हैं। इसलिए आप कह सकते हैं कि भुजा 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 या साइड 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 सर्वांग समता से दोनों त्रिभुज सी ए एम, त्रिभुज सी ए ए सी ए एम और त्रिभुज सी बी एम सर्वांग सम है। तो सी ए एम सर्वांग सम है सी त्रिभुज सी बी एम के, और यही आपको प्रूफ करना था। यहाँ पर नाम हमने ए सी एम और बी सी एम लिखा है, उसे आप सी ए एम या सी बी एम कह सकते हैं। तो ये दोनों त्रिभुज आपके सर्वांग सम हो गए और यही आपको इस उदाहरण में सिद्ध करना था।